तो भैया जी क्या हाल चाल हैं आपके? वैसे सब बढ़िया ही होगा, बढ़िया नहीं होता तो वीडियो क्यों देखते। तो अभी हम नीचे उतरेंगे और नीचे उतरने के बाद बंदों की खोपड़ी तोड़ेंगे। तो अभी अभी जस्ट मैं लैंड हुआ हूँ और एकदम गन के ऊपर ही लैंड हुआ हूँ। उसके बाद गन को मैंने उठा लिया है। अब यहाँ पर थोड़ा इधर उधर छुटुर पुटुर लूट करेंगे, फिर उसके बाद बंदों की खोपड़ी तोड़ने जाएंगे। तो वहाँ से उतर के मैं यहाँ नीचे भाग ही रहा था कि सामने एक बंदा आता है, तो उसके पास बहुत ज़्यादा ही डैमेज था, मतलब उसकी एच पी एकदम कम ही थी, चालीस पचास रही होगी। दो तीन गोली मारा, फिर उसका खोपड़ा टूट गया और मुझे उसकी एक किल मिल चुकी है, मतलब मैं एक किल कर चुका हूँ। फिर यहाँ सामने एक बंदा बहुत ही ज़्यादा उछल कूद मचा रहा था, तो उसको भी वो सामने वाले बंदे ने, मतलब इन दोनों में फाइट चल रही थी, तो जाकर मैं उसको मार देता हूँ और उसकी किल ले लेता हूँ। फिर इसके बाद इसको भी आकर मार देता हूँ क्योंकि इसके पास भी बहुत ज़्यादा डैमेज रहता है। फिर इसके बैग से थोड़ी बहुत लूट करता हूँ और फिर उसके बाद मैं आगे निकलता हूँ। तो मैं जैसे ही आगे निकलने वाला रहता हूँ तैसे ही सामने एक बंदा मुझे दिखाई देता है जिसको मैं मारता हूँ। वो इधर उधर छुपने की कोशिश करता है, लेकिन मैं उसकी खोपड़ी तोड़ ही देता हूं और फिर उसके बाद उसको लूट करने के लिए आगे बढ़ता हूं। तो यहां पर लूट करने के लिए जैसे ही मैं आता हूं लूट करता हूं और उसकी दो एक आध वेस्ट वेस्ट में पहन लेता हूं। तो यहां पर सामने वाला बंदा मुझे मारने लगता है। मुझे लगता है कि वो इसी का दोस्त था जिसकी मैंने खोपड़ी तोड़ी थी। तो यहाँ पर मैं पीछे से जाकर उसे मारने की कोशिश करता हूँ, लेकिन पता नहीं वो कहाँ पर रफू झन्ना हो जाता है कि मिलता ही नहीं है। तो वहाँ से मैं जैसे ही निकलता हूँ तो वो जो बंदा रफू झन्ना हुआ था वो भी मेरे पीछे पीछे आ रहा था। तो मैं इसकी खोपड़ी तोड़ देता हूँ और खोपड़ी तोड़ने के बाद मैं इसका लूट भी करने नहीं जाता हूँ, यानी कि मैं इसको लूट भी करने नहीं जाता हूँ और इस घर में वापस जाके छुप जाता हूँ कि कहीं कोई और बंदा आ ना रहा हो, क्योंकि यहाँ पर फटके मेरी चार पाँच छः सात आठ नौ दस हो रही थी। तो वहाँ से निकल के तो मैं आ जाता हूँ और सड़क पे हिप हॉप डांस करते हुए उस बाइक के पास जाता हूँ और इस बाइक को उठाने के बाद पहाड़ के ऊपर चढ़ाता हूँ, क्योंकि ये एक माउंटेन बाइक है, क्योंकि मैं चला रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं बाइक चलाते चलाते होले होले जा रहा था, गाना गाते गाते, ज़िंदगी हर सफ़र है सुहाना। उसके बाद आप देखिए क्या होता है यहाँ पर। तो मैं होले होले बाइक चला के जा ही रहा था कि मैंने एक ड्रॉप गिरते हुए देखा, तो मैंने सोचा क्यों ना ड्रॉप लूटा जाए। लेकिन भैया एक बार आप ब्लू जोन के अंदर जाके वापस आ सकते हैं, लेकिन अगर ड्रॉप के पास गए तो बच कर आना नामुमकिन है। तो यहाँ पर एक बंदे ने लगा रखी थी लैंडमाइन, जिससे मुझे कम से कम डेढ़ सौ माइनस मेरी एच पी चली गई थी, मेरी पचास एच पी पड़ी थी। तो यहाँ पर मैं फटाफट मार लेता हूँ हेल्थ किट, फिर उसके बाद मिलता हूँ। तो मैं हेल्थ किट तो मार लेता हूँ, लेकिन यहाँ पर एक बंदा पहले से था जो कि मेरी गाड़ी लेकर भाग रहा था। तो मैंने सोचा क्यों ना इसे मार दिया जाए बाकी तीन बंदों की तरह या फिर चार बंदों की तरह, शायद मैंने चार किल किए थे। लेकिन इसके पास थी एक स्कोप वाली गन जो कि थी वी एस एस, और उसने मुझे एक ही टैब में, यानी कि वन टैब में वहीं पर एकदम गहरी नींद में सुला दिया और बोला।
निकल लौड़े, पहली फुर्सत में निकल।
तो भैया हमने अपनी खोपड़ी तुड़वा ली है और हम जाने वाले हैं लॉबी में आराम करने। तो वीडियो होती है यहीं ख़त्म। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें।